हाय फ्रेंड्स, आज के वर्कशॉप में हम microwave oven के बारे में जानेंगे और उसमें जितना भी कंपोनेंट होता है सबको हम चेक करना सीखेंगे कि ये इसमें जो कंपोनेंट लगा हुआ है वो सही है या फिर नहीं है, किस तरीके से उसे हम चेक करेंगे। चलिए मैं आपको आज दिखाता हूँ। और इस ओवन के कंपोनेंट को हम सीरीज बल्ब से चेक करेंगे और सीरीज बल्ब से कैसे हम सर्किट को चेक करते हैं, सीरीज बल्ब कैसे वर्क करता है और सीरीज बल्ब को हम कैसे बनाएंगे, यदि वो यदि आपको जानना हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर देख सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये मेरा सीरीज बल्ब है जिसका ये दोनों वायर है, इसी के द्वारा हम सारा कंपोनेंट को चेक करेंगे। एक ब्लैक वायर है और एक लाल वायर है, इसी के द्वारा हम इसके सारे कंपोनेंट को चेक करेंगे। तो चलिए हम इस बल्ब को यहाँ पर रख देते हैं। बल्ब जब भी जलेगा तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ मेरा ये कंपोनेंट सही है, या फिर हम या फिर कोई शॉर्ट सर्किट होगा तो उससे भी उसे भी हम इस इसके द्वारा हम फाइंड आउट कर सकते हैं। इस microwave oven को चेक करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका जो मेन वायर है जिस जिससे इस microwave oven में 220 वोल्ट का सप्लाई जाता है, उस वायर को हम चेक करेंगे। तो उस वायर को चेक करने के लिए क्या करेंगे, हम इस दोनों वायर को आपस में सीरीज सीरीज बल्ब में लगा के देखेंगे ये सही है या फिर नहीं सही है। आप दूसरे तरीका से भी चेक कर सकते हो। ये जो वायर आया हुआ है डायरेक्ट यहाँ पे एक सर्किट है, उस सर्किट में डायरेक्ट लगा हुआ है। चलिए मैं आपको इस पिन को निकाल के दिखा देता हूँ। इसमें डायरेक्ट 220 वोल्ट का सप्लाई आया हुआ है। आप क्या कर सकते हो, ये, ये जो प्लग है इसका जो मेन वायर है प्लग, इसमें आप डायरेक्ट 220 वोल्ट का सप्लाई देखिए इस पिन में, ये जो व्हाइट कलर का पिन है छोटा सा, उसमें आप 220 वोल्ट का मल्टीमीटर से चेक कर सकते हो वोल्ट वोल्ट आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। यदि वोल्ट आ रहा है इसका मतलब आपका यहाँ तक सर्किट सही है। लेकिन हम यहाँ पर सीरीज बल्ब के द्वारा चेक करेंगे। सीरीज बल्ब के द्वारा पता चल जाएगा कि हमारा कौन सा वायर सही है या फिर नहीं है। तो हम प्लग के एक पिन में लगाएंगे और ये जो पिन निकाले हैं इस बोर्ड से उसमें उसके एक पिन में लगाएंगे। तो किसी एक में जलना चाहिए और दूसरे के साथ नहीं जलना चाहिए। देख सकते हो एक में जलता है दूसरे के साथ नहीं जलता है। फिर दूसरे में लगाएंगे और फिर इस, इसके दूसरे पिन में भी जलना चाहिए और, और दूसरे अलग के साथ नहीं जलना चाहिए। और ये जो है ये जो है इसके बॉडी के साथ जलना चाहिए। इसका मतलब आपका जो ये वायर है यहाँ तक जो सर्किट आया हुआ है वो सारा सही है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम क्या करेंगे, इस सीरीज बल्ब के द्वारा इसमें जो भी कंपोनेंट लगा हुआ है उसे हम चेक करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले ऊपर में एक फ्रीज सॉरी फ्यूज लगा हुआ है, 220 वोल्ट का सप्लाई आया हुआ है और यहाँ पर फ्यूज लगा हुआ है। उसके दोनों इंड पॉइंट पर लगाएंगे तो हमारा 100 वाट का बल्ब जलना चाहिए। इसका मतलब मेरा फ्यूज सही है। अब हम आगे बढ़ते हैं। ये है मेरा मैग्नेट्रॉन, इसे हम चेक कर सकते करते हैं। तो इसमें जो दो वायर लगा हुआ है उसे हम निकाल देंगे और इसे हम चेक करेंगे। तो इससे भी मेरा ये 100 वाट का बल्ब जलना चाहिए। इसका मतलब ये मेरा मैग्नेट्रॉन भी सही है। फिर यहाँ पे एक है सेंसर लगा हुआ है, इसका टेम्परेचर सेंसर, इसे हम चेक करेंगे। जब जो भी कंपोनेंट को आप चेक करोगे तो पहले उसका वायर को निकाल दो। दोनों वायर को नहीं निकालोगे तो कम से कम एक वायर को ज़रूर आप निकाल दो, नहीं तो आपका सर्किट ख़राब हो सकता है। तो आप देख सकते हो ये भी मेरा जल रहा है, इस इससे भी मेरा जल रहा है, मतलब कि ये जो सेंसर है टेम्परेचर सेंसर वो भी मेरा सही है। चलिए अब हम आगे चेक करते हैं। यहाँ पे एक यहाँ पे एक बल्ब लगा हुआ है, चलिए उसे हम चेक करके दिखाते हैं। जब हम इसमें लगाते हैं तो आप देख सकते हो वो तो बल्ब नहीं जल रहा है लैंप, लेकिन यहाँ पे जो है फ़ैन वो चल रहा है। मतलब कि मेरा फ़ैन सही है लेकिन वहाँ का जो लैंप है वो नहीं जल रहा है। इसका मतलब शायद वो लैंप डैमेज हो चुका है, ख़राब हो चुका है। चलिए मैं आपको उसे उस लैंप को निकाल के देखते हैं।
देख सकते हो ये जो लैंप है ये मेरा ख़राब हो चुका है, जला हुआ है। और इसे हम गौर से देखें तो इसके अंदर का जो फिलामेंट था वो टूट के नीचे गिर चुका है, तो इसे हमें चेंज करना होगा। चलिए इसे हम लगा देते हैं और दूसरे कंपोनेंट को भी हम यहाँ पे चेक करते हैं। यहाँ पे मैंने फ्यूज को चेक कर दिया, मैग्नेट्रॉन को चेक कर दिया, लैंप को चेक कर दिया, फ़ैन को चेक कर लिया। और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे दो switch लगा हुआ है, एक ऊपर एक नीचे switch लगा हुआ है। पहले मैं इस पिन को निकाल देता हूँ आपको, उसके बाद आपको यहाँ पे एक switch दिखेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो दो पिन लगा हुआ है, यहाँ पे एक switch है और उसके जस्ट नीचे एक और switch है। तो ये जो इसका गेट है, इसका ढक्कन, सॉरी, इसका जो गेट खोल के खोलते हो और लगाते हो, जब हम इस गेट को लगाते हैं तो ये ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है। मतलब कि यहाँ पे एक पिन लगा हुआ है और switch लगा हुआ है, तो जब हम इस गेट को लगाते हैं तो ऊपर का ऊपर का switch और नीचे का switch, ये दोनों switch ऑन हो जाता है। तो पहले हम इस इस दोनों switch को चेक करेंगे। switch को चेक करने से पहले हम दोनों वायर को निकाल देंगे। switch में जो दो वायर लगा हुआ है उसमें से किसी एक वायर को निकाल देंगे। दोनों वायर निकालना चाहते हो आप तो दोनों वायर को निकाल दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम इस गेट को लगा दिए हैं और गेट को निकालने के बाद, सॉरी, गेट को लगाने के बाद जब हम इस सीरीज बल्ब के द्वारा इस switch को चेक करेंगे तो आपका जो सीरीज बल्ब है वो जलना चाहिए। और जब आपका गेट खुला हुआ रहेगा तब ये दोनों ये दोनों switch में जब हम सीरीज बल्ब लगाएंगे तब नहीं जलना चाहिए। चलिए वो मैं अभी आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो अभी नीचे वाले switch में जब हम चेक किए तो बल्ब जल रहा है, ऊपर वाले में जब चेक किए तो ऊपर वाले में भी जल रहा है क्योंकि गेट अभी लगा हुआ था। अब हम गेट खोल दिए, यानी कि मेरा जो switch है वो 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 बंद के कंडीशन में है। अभी आप देख सकते हो ऊपर में भी नहीं जल रहा है बल्ब और नीचे में भी बल्ब नहीं जल रहा है। इसका मतलब मेरा जो switch है वो सही है। क्या करेंगे, जहाँ जहाँ पर जो जो वायर लगा हुआ था वहाँ वहाँ पर हम उसी तरीक़ा से सारा वायर को लगा देंगे। और जब भी आप microwave oven को ओपन करते हो या फिर किसी भी किसी भी चीज़ को ओपन करते हो तो उसमें सही से आप उसका डायग्राम देख लो या फिर उसका फ़ोटो खींच लो। नहीं तो यदि बाद में आप उल्टा डायरेक्शन में वायर लगाते हो, गलत सलत वायर लगाते हो, आपका जो कोई भी इक्विपमेंट है वो ख़राब हो जाएगा। अभी मैं आपको इस वीडियो में इतना बता दिया और इसके अगले वीडियो में इसके microwave oven transformer, फिर इसका कैपेसिटर और डायोड को चेक करके दिखाऊंगा अगले वीडियो में।